बिग बैश लीग 2023-24 का अगला मुकाबला जो होगा मैच नंबर 17 जो खेला जाएगा MELBOURNE STAR VS HOBART HURRICANES के बीच में। टाइम होगा एक बजकर पैंतालीस मिनट, अट्ठाईस दिसंबर 2023 को ये मैच खेला जाएगा। वेन्यू रहने वाला है बेलराइव ओवल हॉबर्ट का, ये वेन्यू रहने वाला है, यानी कि हॉबर्ट का होम ग्राउंड रहेगा। हॉबर्ट अपने घर पे मैच को खेलेगी और जो टीम अपने घर पे मैच को खेलती है वो कहीं ना कहीं उसकी परफॉर्मेंस हमेशा से अच्छी देखने को मिलती है उस मैच के अंदर, क्योंकि वो होम कंडीशंस होती हैं, अपने पिच को अच्छे से जानते हैं, समझते हैं और अपने होम कंडीशंस का फ़ायदा उठाते हैं। बाकी क्रिकेट में बहुत कुछ होता है, बात करेंगे इस वीडियो में पिच रिपोर्ट की, team preview, top batter and bowler, दोनों ही टीमों को कंपेयर करेंगे, कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सी टीम वीक है, बैटिंग से बॉलिंग से सब कुछ आपको बताएंगे, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में बताएंगे, टॉस विनर और मैच विनर, सब कुछ हम आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाले हैं। हेलो वेलकम दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल विराट भाई प्रेडिक्शन में। मैं हूं आपका दोस्त विराट, आप देख रहे हैं VIRAT PREDICTION। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फिर जो पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं, जल्दी जल्दी सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ हमारे नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, जिससे डेली बेस पे अपलोड होने वाली वीडियो के जो नोटिफिकेशन हैं वो आपको मिल जाए। Nine seven double one six five nine five four nine ये हमारा Whatsapp नंबर है। किसी भी मैच की कंफर्म विनिंग रिपोर्ट के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे Whatsapp पे, जैसे कि I P L, B B L, P S L, C P L, Bangladesh Premier League, T twenty international matches, O D I matches और जो अदर लीग्स होती हैं जिनके नाम मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किए हैं, उन सब के कंफर्म मैचेस की रिपोर्ट के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं हमारे WhatsApp nine seven double one six five nine five four nine पे। साथ ही साथ किसी भी मैच की लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारे Telegram को ज्वाइन कर सकते हैं। विराट भाई फोर्टी फाइव यूजर नेम के थ्रू भी आप हमारे Telegram तक पहुंच सकते हैं। बट अगर आप इस यूजर नेम से जाएंगे तो आपको बहुत सारे फेक चैनल भी मिलेंगे, आपको फेक चैनल को ज्वाइन नहीं करना है, आपको हमारे ओरिजिनल चैनल को ज्वाइन करना है। अब ओरिजिनल चैनल की पहचान आपको कैसे पड़ेगी, तो सबसे पहले आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा। आप लिंक से ज्वाइन करेंगे तो सीधा हमारे ओरिजिनल चैनल पर पहुँचेंगे। अगर आप यूजर नेम सर्च करके जाते हैं तो आपको चैनल्स के अंदर इस नंबर को देखना है, nine seven double one six five nine five four nine. जिस चैनल में मैसेजेस के साथ ये नंबर आपको अटैच मिलेगा वो हमारा ओरिजिनल चैनल होगा, तो ओरिजिनल चैनल को ही आपको ज्वाइन करना है। अगर आप उसके बाद भी आपको कोई दिक्कत आती है चैनल को ज्वाइन करने में तो हमारे Whatsapp पे मैसेज कीजिए, हम आपको प्रॉपर लिंक वहाँ से प्रोवाइड करा देंगे। वीडियो पे आते हैं, बात करते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट की। मैच खेला जाएगा ओवल हॉबर्ट के अंदर, जो कि हॉबर्ट का होम ग्राउंड है। टोटल 58 मैचेस आप यहाँ पर अभी तक खेले जा चुके हैं बिग बैश के। बीबीएल की बात चल रही है तो बीबीएल के अभी तक टोटल यहाँ पर जो है 58 मैचेस खेले जा चुके हैं, जिसमें से 32 बार पहले बल्लेबाजी करने वाली टीमों ने मुकाबले जीते हैं, तो 26 बार बाद में बल्लेबाजी करने करने वाली टीम ने मुकाबले जीते हैं। कोई भी मुकाबला यहाँ पे टाई नहीं हुआ है। एवरेज स्कोर की बात करें तो 165 टू 170 के बीच का एवरेज स्कोर रहता है, यानी कि बैटिंग फ्रेंडली विकेट आप इस ग्राउंड को कह सकते हैं। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 212 रन जो कि हीट के नाम है, और लोएस्ट स्कोर की बात करें तो 60 रन है जो कि मेलबर्न रेनिगेट के नाम है। स्कोरिंग पैटर्न पर नजर डालेंगे तो 150 से नीचे का स्कोर 11 बार इस ग्राउंड पे लगा है, 150 से 170 के बीच में 20 बार, 170 टू 199 20 टाइम और 200 से ऊपर का स्कोर 7 बार, यानी कि अट्ठावन मैचेस में से 27 बार 170 से ऊपर का स्कोर गया है।
अट्ठावन में से सत्ताईस बार। और अगर बात करें 150 से एबव के स्कोर की तो अट्ठावन में से सिर्फ ग्यारह मैचेस ऐसे हैं जिसमें 150 से नीचे का स्कोर है, मतलब सैंतालीस बार 150 प्लस क्रॉस किया गया है इस ग्राउंड पे स्कोर को। तो बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, हाईएस्ट रन भी आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। बात करें दोनों ही टीमों की, तो अगर हम दोनों ही टीमों पर नज़र डालेंगे तो सबसे पहले बात करें स्टार की, तो स्टार में आपको मिलेंगे थॉमस रॉजर, जिनका साथ देंगे Sam Harper. Sam Harper, Thomas Roger आपको ओपनिंग करते दिखेंगे। दोनों ही बैट्समैन अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, लेकिन छोटा छोटा कंट्रीब्यूशन अपनी टीम को दे रहे हैं। पंद्रह रन से तीस रन के बीच की पारियाँ ये खेल के जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि आए बॉल्स ली और चले गए। पंद्रह पंद्रह बीस बीस पच्चीस पच्चीस रन का कंट्रीब्यूशन ऊपर से दोनों बैट्समैन इस टीम के इनको दे के जा रहे हैं। उसके बाद बेवस्टर अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, लास्ट दोनों मैचेस में उन्होंने अच्छा स्कोर किया है। ग्लेन मैक्सवेल कुछ अच्छा अभी तक नहीं कर पाया, लेकिन ये बंदा एक से दो बड़ी इनिंग हमेशा हर लीग के अंदर खेलता है और अपने तीन से दो से तीन मैचेस इसके फ्लॉप जा चुके हैं। अब ये किसी भी दिन बड़ी इनिंग खेल सकता है। मार्कस स्टोइनिस का भी सेम सिस्टम है, पूरे टूर्नामेंट के अंदर दो मैचेस के अंदर या मैक्सिमम तीन मैचेस के अंदर ये स्कोर करेगा। अभी तक इसके बल्ले से कुछ नहीं निकला है, तो इसका बल्ला भी किसी भी मैच के अंदर बोल सकता है, हो सकता है वो कल का मैच हो। हिल्टन कार्टराइट काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहा है, नीचे से ऑलमोस्ट हर मैच के अंदर इनको अच्छे रन करके दे रहा है। उसके बाद इमाद वसीम अभी एक ही मैच खेले जिन्होंने बैटिंग से भी थोड़ा कंट्रीब्यूशन किया है और इमाद वसीम के आने से स्पिन बॉलिंग जो है इनकी थोड़ी अच्छी हो गई है। जोनाथन मैरलो बॉलिंग ऑलराउंडर है, फर्स्ट जो प्रेफरेंस रहता है इसका बॉलिंग रहता है, बैटिंग सेकंड प्रेफरेंस रहता है। बैटिंग में कुछ खास नहीं कर पाया, एक आधी बारी मौका मिला है और बॉलिंग में भी कुछ अभी तक इसने अच्छा नहीं किया है। उसके बाद उसामा मीर भी बॉलिंग ऑलराउंडर में काउंट होता है, लास्ट मैचेस के अंदर काफ़ी अच्छी बॉलिंग की है, बैटिंग से अभी इसको ज़्यादा अच्छा मौका नहीं मिला। इसके अलावा हारिस राउफ और जोएल पेरिस आपको फास्ट बॉलिंग करते नजर आएंगे। तो देखा जाए तो लास्ट मैच MELBOURNE STAR जीत के आई है, कॉन्फिडेंस हाई होगा और इस मैच में भी अच्छा खेलेगी। बैटिंग में देखा जाए तो बैटिंग में डेप्थ काफ़ी है, अगर उसामा मीर तक इनके पास यानी कि नौ नंबर तक इनके पास बैटिंग ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो बैटिंग में तो डेप्थ है, लेकिन बात वही आती है कि जब तक प्लेयर फॉर्म में नहीं होगा वो रन कहाँ से करेगा। दूसरी तरफ बात करें हॉवर्ट की, तो हॉवर्ट में आपको देखने को मिलेगा टॉप पर आपको मिलेंगे कैलब जोएल और मैथ्यू वेड। कैलब जोएल अभी तक फ्लॉप चल रहे हैं, कुछ अच्छा नहीं कर पाया। मैथ्यू वेड ने लास्ट मैच के अंदर 82 85 रन की एक इनिंग खेली है, बहुत अच्छी इनिंग खेली है और अपनी टीम को विन कराया है। लेकिन मैथ्यू वेड भी पूरे टूर्नामेंट के अंदर मैक्सिमम दो मैचेस में रन करने वाला बैट्समैन है, चाहे वो आईपीएल हो, चाहे वो बीबीएल हो, चाहे फिर वो पाकिस्तान लीग हो, कोई भी लीग हो, ये कंटिन्यू परफॉर्म नहीं करता है, एक से दो मैचेस के अंदर रन करता है। एक मैच इसका हो चुका है, कोई एक मैच और आएगा वो कोई भी मैच आ सकता है। उसके बाद मैथ्यू राइट, इस बैट्समैन ने लास्ट मैच के अंदर पहला मैच खेला था इस बीबीएल का और 50 प्लस का स्कोर किया था, तो ये अच्छा बैट्समैन है और अच्छी बैटिंग करके देता है। तीन नंबर का जो उनका बैट्समैन है काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, इन फॉर्म बैट्समैन है, यंग लड़का है और फर्स्ट क्लास में भी इसके काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड्स हैं। उसके बाद सेम हैन अभी तक कुछ नहीं कर पाया, लेकिन ये अच्छा बैट्समैन है। कोरी एंडरसन इसका टाइम जा चुका है, इसको मैं बैट्समैन या बॉलर में कहीं भी काउंट नहीं करता हूँ। उसके बाद टिम डेविड, तो इनके पास देखा जाए तो बैटिंग में डेप्थ थोड़ी कम है। एक ही लड़का है निखिल चौधरी, इसको भी इन्होंने मौका दिया। पिछले मैच में इसका नंबर नहीं आया, उससे पहले मैच के अंदर इसने फोर्टी प्लस की इनिंग खेली थी। तो अभी तक दो मैच खेला है जिसमें से एक बार इसको बैटिंग करने को मिला है और जिसमें से इसने फोर्टी वन रन की, थर्टी बॉल्स में फोर्टी वन रन की इनिंग खेली है। तो उस मैच को देख के लग रहा था कि इसके अंदर टैलेंट है, लेकिन उस टैलेंट को कितना आगे लेके जाएगा वो आगे आने वाले मैचेस बताएंगे। ओवरऑल बात यह है कि हॉवर्ट के पास बैटिंग में तो कहीं ना कहीं शॉर्टेज है। बॉलिंग की बात करें, Chris Jordan, Patrick Dooley, Nathan Ellis, Riley Meredith और पाँचवें बॉलर में टिम डेविड और कोरी एंडरसन आपको बॉलिंग करके देते हैं। तो इस टीम के पास बॉलिंग ऑप्शंस काफ़ी अच्छे हैं। टोटल चार प्योर बैट्स बॉलर बॉलर हैं और इंटरनेशनल बॉलर्स हैं। पैट्रिक डूली भी एक से दो इंटरनेशनल मैचेस खेल चुका है, लेकिन अच्छा स्पिनर बॉलर पैट्रिक डूली है। तो बॉलिंग की बात करें तो बॉलिंग दोनों ही टीमों की देखी जाए तो काफ़ी अच्छी है, लेकिन बैटिंग की बात करें तो कहीं ना कहीं मेलबर्न स्टार की बैटिंग में थोड़ी डेप्थ नज़र आती है। टॉप रन स्कोरर की बात करें, अभी तक जो मैचेस खेले गए हैं, हिल्टन कार्टराइट ने चार इनिंग के अंदर 126 रन बनाए हैं, वेबस्टर ने तीन इनिंग के अंदर अट्ठानवे रन बनाए हैं, मैथ्यू वेड ने दो इनिंग में 93 रन बनाए हैं, जिसमें से एक इनिंग में 85 रन है और एक इनिंग में छः से सात रन है। क्रिस जॉर्डन भी बैटर में आ गया है क्योंकि इसने एक मैच के अंदर लगभग बाईस पच्चीस बॉलों के अंदर फिफ्टी नाइन सिक्सटी रन की इनिंग खेली थी। दो मैचेस में सेवेंटी फाइव रन क्रिस जॉर्डन ने बनाए और मैक्सवेल ने तीन मैच में पैंसठ रन बनाए हैं। तो अभी तक दोनों ही टीमों के जो टॉप फाइव रन स्कोरर हैं वो ये बैट्समैन है, Hilton Cartwright, Beau Webster, Matthew Wade, Chris Jordan और ग्लेन मैक्सवेल। टॉप बॉलर की बात करें तो ब्यू वेस्ट वेबस्टर बॉलिंग में भी आता है क्योंकि बॉलिंग का ऑप्शन देता है। दो मैच में चार विकेट लिए हैं, टॉप विकेट टेकर की हम बात कर रहे हैं। उसामा मीर ने चार मैच में चार विकेट लिए हैं, नाथन एलिस तीन मैच तीन विकेट, हारिस राउफ तीन मैच तीन विकेट, कॉरी एंडरसन ने तीन मैच के अंदर दो विकेट लिए हैं। बात करें दोनों ही टीमों को कंपेयर किया जाए, और सबसे पहले बात कर रहे हैं हम ओवरऑल जो दोनों टीमें अपने दस दस मुकाबले खेली हैं, इसमें से दस में से चार मुकाबले जीते हैं हॉवर्ट ने लास्ट दस में से, और लास्ट दस में से दो मुकाबले जीते हैं मेलबर्न स्टार ने। एवरेज स्कोर की बात करें तो 149 का एवरेज स्कोर हॉवर्ट का है, तो 139 यानी कि 140 का जो एवरेज स्कोर है वो मेल मेलबर्न का है। हाई स्कोर की बात करें तो 187 बनाया है हॉवर्ट ने और 184 बनाया है मेलबर्न स्टार ने। 120 लोएस्ट स्कोर है हॉवर्ट का, 101 लोएस्ट स्कोर है मेलबर्न स्टार का। तो लास्ट दस मैचेस की बात करें तो हॉवर्ट की परफॉर्मेंस कहीं अच्छी है कंपेयर टू मेलबर्न स्टार। अब नज़र डाल लेते हैं ऑन वेन्यू, जिस ग्राउंड पे मैच खेला जाएगा उस ग्राउंड पर लास्ट दस मुकाबलों में से सात मुकाबले हॉवर्ट ने लगभग सेवेंटी परसेंट मैचेस यानी कि सात मुकाबले हॉवर्ट ने जीते हैं। बात करें मेलबर्न स्टार की, मेलबर्न स्टार इस ग्राउंड पर सात मुकाबले जीती खेली और सात में से फोर्टी टू परसेंट लगभग सात में से ऐसे मान के चलिए कि तीन मुकाबले जीते हैं मेलबर्न स्टार ने ऑन दिस वेन्यू. बात करें एवरेज स्कोर की तो एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पे मेलबर्न स्टार का अच्छा है, 162 का एवरेज स्कोर है, जबकि हॉवर्ट का जो एवरेज स्कोर है वो 153 है। तो इस ग्राउंड पे मेलबर्न स्टार बैटिंग करना पसंद करती है, अच्छे स्कोर करना पसंद करती है। हाई स्कोर की बात करें 203 रन है, लोएस्ट की बात करें तो एक सौ इकतीस है मेलबर्न स्टार का। हॉवर्ट में डालेंगे तो 187 हॉवर्ट ने अपने होम ग्राउंड में हाईएस्ट बनाया है और 122 लोएस्ट बनाया है हॉवर्ट ने। तो ऑन वेन्यू विनिंग नंबर्स हॉवर्ट के ज़्यादा हैं क्योंकि वो उनका होम ग्राउंड है, वो ज़्यादा मैचेस अपने ग्राउंड पे खेली है। लेकिन अगर स्कोर की बात करें या एवरेज स्कोर की बात करें तो वो MELBOURNE STAR के फेवर में जाता है, यानी कि MELBOURNE STAR क्योंकि बैटिंग पैराडाइज विकेट है और MELBOURNE STAR के अंदर स्टार्टिंग से जब से MELBOURNE STAR खेल रहा है उसके अंदर अच्छे बैटर्स हमेशा रहे हैं। अब अगर हम बात करें हेड टू हेड की, तो हेड टू हेड में आप देखेंगे कि टोटल 19 बार दोनों टीमें आमने सामने आई हैं, जिसमें से 12 बार MELBOURNE STAR तो 7 बार हॉवर्ट ने मुकाबले जीते हैं। यानी कि हेड टू हेड में अगर नज़र डालेंगे तो MELBOURNE STAR के विनिंग नंबर्स ज़्यादा हैं हॉवर्ट से। एवरेज स्कोर की बात करें, 156 का एवरेज स्कोर है हॉवर्ट के सामने MELBOURNE STAR का और 153 का एवरेज स्कोर है MELBOURNE STAR के सामने हॉवर्ट का। पहले बल्लेबाजी करते हुए हॉवर्ट ने 4 मुकाबले जीते हैं और बाद में बल्लेबाजी करते हुए हॉवर्ट ने 3 मुकाबले जीते हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए MELBOURNE STAR ने हॉवर्ट के सामने 5 मुकाबले जीते हैं और बाद में बल्लेबाजी करते हुए 7 मुकाबले जीते हैं। तो यहाँ पर भी MELBOURNE STAR आपको कहीं ना कहीं आगे नज़र आएगी। अब बात कर लेते हैं टॉस विनर और मैच विनर की। तो इस मैच का जो टॉस विनर होने वाला है वो स्टार होने वाला है मेरे हिसाब से। देखिए टॉस का कोई रिपोर्ट नहीं होता, टॉस का कोई कैलकुलेशन नहीं होता, टॉस जजमेंट के बेस पे दिया जाता है। तो टॉस का जो विनर हो सकता है वो MELBOURNE STAR हो सकता है। और बात करें इस ग्राउंड पे विनर की, तो विनर भी MELBOURNE STAR ही इस ग्राउंड पे होने वाला है मेरे अकॉर्डिंग। अगर टीम सेम रहती है तो, अगर टीम में कोई चेंजेस होते हैं तो फाइनल टीम आपको दी जाएगी nine seven double one six five nine five four nine पे और हमारे Telegram पे। तो Telegram को Join कर लीजिएगा और Whatsapp से हमसे जुड़ जाइएगा फाइनल टीम के लिए। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और नंबर को सेव करना nine seven double one six five nine five four nine मत भूलिए, मोबाइल में सेव कीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हैं, अपने लॉस को रिकवर करना चाहते हैं तो Whatsapp कीजिए। Thank you for watching, take care.